हमारे देश पर जब जब दुश्मनों ने हमला किया है, तब तब भारत माँ के सपूतों ने शौर्य और हिम्मत से उसका सामना किया है, फिर चाहे उन्हें अपने प्राणों की आहुति ही क्यों ना देनी पड़े। आज हम आपके लिए एक ऐसे ही महान सिपाही और बहादुर leader lieutenant colonel Ardeshir Tarapore की कहानी लेकर आए हैं, जिन्हें 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध में फिलौरा की लड़ाई में अद्भुत शौर्य के प्रदर्शन के लिए मरणोपरांत भारतीय सेना के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार Param Vir chakra से सम्मानित किया गया था। तो चलिए जानते हैं इनकी पूरी कहानी। ardesir tarapore का जन्म 18 अगस्त 1923 को महाराष्ट्र में हुआ था। ardesir tarapore जनरल रतनजीबा के परिवार के थे, जिन्होंने शिवाजी की सेना का नेतृत्व किया था और उन्हें 100 गांवों से सम्मानित किया गया था, जिसमें से tarapore मुख्य गांव था, जहां से उनके परिवार का नाम आता है। बाद में उनके दादा हैदराबाद में स्थानांतरित हुए और हैदराबाद के उत्पाद शुल्क विभाग में काम करना शुरू कर दिया। जब वो छोटे थे तब उन्होंने अपनी बहन को गाय से बचाया था। 7 साल की उम्र में उन्हें पुणे में सरदार दस्तूर लड़कों के बोर्डिंग स्कूल में भेजा गया। उन्होंने 1940 में अपना मैट्रिक पूरा किया। स्कूल के बाद उन्होंने आर्मी ज्वाइन करने के लिए आवेदन दिया और वो उसमें सिलेक्ट हो गए। उन्होंने ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल गोलकोंडा में अपना प्रारंभिक ट्रेनिंग पूरी की और इसके बाद उन्हें बेंगलोर भेजा गया और इसके बाद 7वीं इन्फेंट्री बटालियन में सेकेंड लेफ्टिनेंट के पद पर नियुक्त किया गया, जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध में पश्चिम एशिया में वीरता का परिचय दिया था। 1947 में भारत को आज़ादी मिलने के बाद ardesir tarapore को 70वीं पूना हॉर्स में शामिल किया गया। साल 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच भयंकर युद्ध छिड़ा। इस युद्ध में पाकिस्तानी सेना ने 2 लाख से ज़्यादा इन्फेंट्री, 720 टैंक और 700 विमानों को युद्धभूमि में उतारा था और इसका मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भारतीय सेना ने 7 लाख जवान, 720 टैंक और 700 विमानों को जंग के मैदान में उतारा था। इस युद्ध से पहले ही tarapore को लेफ्टिनेंट कर्नल बना दिया गया था। 11 सितंबर 1965 को लेफ्टिनेंट कर्नल ardesir tarapore के नेतृत्व में पूना हॉर्स रेजिमेंट को chawinda की लड़ाई के दौरान सियालकोट सेक्टर में फिलोरा जीतने का आदेश मिला। वो अपने टैंकों के साथ फिलोरा की तरफ बढ़ रहे थे और लेफ्टिनेंट कर्नल tarapore ने ऐसा चक्रव्यूह बनाया था जिससे दुश्मन का बचकर निकलना नामुमकिन था। जब वो chawinda की तरफ आगे बढ़ रहे थे तब अचानक पाकिस्तानियों ने उन पर हमला कर दिया। हालांकि भारतीय सैनिकों के साहस के सामने दुश्मन ज्यादा देर टिक नहीं पाए। वजीर अली में पाकिस्तानी सेना को धूल चटाने के बाद वो इन्फेंट्री बटालियन के साथ फिलोरा की तरफ आगे बढ़े। उन्हें रोकने के लिए पाकिस्तानी सेना लगातार उनकी बटालियन पर हमला कर रही थी। दुश्मन के इस हमलों में ardesir tarapore घायल हो चुके थे और इन्हें इलाज के लिए वापस आने को कहा गया, लेकिन वो अपनी बटालियन को युद्धभूमि में छोड़कर वापस आने के लिए तैयार नहीं थे। जख्मी हालत में वो लगातार मोर्चे पर अड़े रहे और 13 सितंबर को वजीर अली पर तिरंगा फहरा दिया।
अब उनका अगला लक्ष्य chawinda था। वो तेजी से आगे बढ़ते जा रहे थे और दूसरी ओर लगातार मिल रही हार को देखते हुए पाकिस्तानी सेना ज़्यादा से ज़्यादा अपने अमेरिकी पैटर्न टैंकों को जंग के मैदान में उतार रही थी। युद्ध के दौरान ardesir tarapore chawinda पर हमला करने वाली पैदल सेना का समर्थन कर रहे थे और उनके लिए रास्ता बना रहे थे, साथ ही दुश्मन के टैंकों पर गोले बरसा रहे थे। दुश्मन सेना की तमाम कोशिशों को नाकाम करते हुए उन्होंने 16 सितंबर को जसोरन और बटूर डोगरांडी पर कब्जा कर लिया। उनके नेतृत्व से प्रेरित होकर रेजिमेंट ने दुश्मन पर जबरदस्त हमला किया और लगभग दुश्मन के 60 टैंकों को नष्ट कर दिया। इसके बाद tarapore की टैंक को टक्कर मार दी गई, जिससे उसमें आग लग गई और इसी के चलते ardesir tarapore वीरगति को प्राप्त हो गए। अपने लीडर की मौत के बाद भी भारतीय जवानों ने दुश्मन से जमकर लोहा लिया और फिलोरा पर तिरंगा फहरा दिया। इतिहास में है युद्ध ऐसे युद्ध में दर्ज है जहां सबसे ज्यादा टैंक नष्ट हुए थे। लेफ्टिनेंट कर्नल ardesir tarapore के वीरता भरे देश प्रेम को सम्मान देते हुए भारत सरकार ने साल 1965 में उन्हें भारत के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार Param Vir chakra से सम्मानित किया गया। इतिहास गवाह है कि जब जब किसी बाहरी दुश्मन ने हमारी धरती पर गलत इरादों से हमला किया है, तब तब माँ भारती के वीर सपूतों ने उन्हें नेस्त नाबूद कर दिया है। हमें गर्व है कि हम ऐसे जाबाज महावीरों की धरती भारत में जन्मे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल mission motivation को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।